Hello and welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ दोस्तों, iPhone 12 mini का ऑनेस्ट रिव्यू। ये रिव्यू मेरे दिल के बहुत करीब है और आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसा लग रहा है मुझे Android से Apple फैमिली में शिफ्ट होके। मेरा एक्सपीरियंस पॉजिटिव रहा या नेगेटिव, मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। उससे पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। देखिए कितना क्लासी फ़ोन लग रहा है ये, बहुत ही रिच फील आने वाली है जैसे ही आप इसको हाथ में लेंगे। I am sure आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है। फेस अनलॉक तो इसका कमाल का है, इन जस्ट सेकंड्स इसने फेस को रिकॉग्नाइज कर लिया। कमाल की एजेस हैं, ग्रेट मेटल फिनिश आप देख सकते हैं। इसके बटन्स देखेंगे तो आप राइट साइड में एक बटन आपको मिलेगा और इसके बैक में ग्लास लुक है जो बहुत ही क्लासी है। और इसके लेफ़्ट साइड में आपको दो बटन दिए हैं, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, और एक बहुत ही स्पेशल बटन है जिससे आप वन गो में फ़ोन साइलेंट कर सकते हैं। नीचे देखेंगे तो एक सी टाइप सेक्शन है चार्जिंग के लिए। बहुत ही हैंडी है ये फ़ोन, कॉम्पैक्ट साइज़ है, वेट इसका सिर्फ 130 ग्राम है जो कि बहुत ही लाइट वेट बना देता है इस फ़ोन को। कॉम्पैक्ट साइज़ होने की वजह से आप सिंगल हैंडेड ऑपरेट कर सकते हैं। पिक्चर क्वालिटी की अगर हम यहाँ पे बात करें तो क्या कहना है इस फ़ोन का। 12 मेगापिक्सल के दो ड्यूअल कैमरा मिलते हैं आपको। सैमसंग के फ़ोन से अगर कंपेयर किया जाए तो 112 megapixel camera is equals to 48 megapixel camera of Samsung. तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी क्लैरिटी और स्मूथनेस मिलती है आपको पिक्चर्स में। बहुत easy to operate, single handed operate कर सकते हैं आप इसको। और साथ के साथ जब आप मल्टीपल ऐप्स यूज़ करते हैं तो आपको लैग फील करना पड़ता है सैमसंग में, जो कि यहाँ पे आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा। तो iPhone आपके लिए बेस्ट है अगर आप multiple apps at the same time operate करते हैं, लैग बिल्कुल भी नहीं आता है। देखिए मैं कितनी सारी ऐप्स एक साथ ऑपरेट कर रही हूँ, ज़रा सा भी लैग नहीं है। डिस्प्ले में भी कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है iPhone ने। iPhone 12 mini में ओलेड डिस्प्ले है जो कि बहुत ही कमाल की है और ये डिस्प्ले ब्राइटनेस में भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती है। करते हैं Apple के ऐप स्टोर की बात, तो एप्लीकेशंस में भी कोई कमी नहीं है। आई मूवी जो कि इसका बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी फीचर है, ये वीडियो मैंने उसी में एडिट की हुई है। आप हैवी से हैवी और बहुत बड़ी से बड़ी वीडियोस इसमें एडिट कर सकते हैं आसानी से। और भी बहुत सारी एप्लीकेशन हैं जैसे कि म्यूज़िक लवर्स के लिए गैराज बैंड है। ऐसे ही बहुत सारी ऐप्स हैं और फ्री ऐप्स हैं। दोस्तों आप बात करते हैं Apple के मिनी फ़ोन्स की। Apple ने काफ़ी टाइम पहले एक फ़ोन लॉन्च किया था iPhone 5s, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। उसके बाद अब सीधा iPhone 12 mini लॉन्च किया है उसने।
जैसे कि आप देख सकते हैं, इस स्क्रीन साइज़ में Apple की तरफ से आईफोन 5s के बाद iPhone 12 mini ही लॉन्च हुआ है। आईफोन लवर्स कब से चाहते थे कि इस स्क्रीन साइज़ में powerful phone with square edges कब लॉन्च हो, तो अब वो वेट iPhone mini पे आके ख़त्म हो गई है। iPhone 12 mini में देख सकते हैं आप सॉलिड नॉच हट गया है और साथ के साथ फिजिकल बटन हट गया है। आईफोन 5s में सिंगल कैमरा था और अब जो 12 mini है वो डुअल कैमरा है। तो सेम साइज़ के साथ अपग्रेडेड फीचर आपको iPhone 12 mini में मिलेंगे। अब मैं आपको बताऊंगी कि मैंने iPhone 12 mini क्यों चूज़ किया है ओवर iPhone 12। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये XR series है जिसका साइज़ ऑलमोस्ट iPhone 12 जैसा है। iPhone 12 और iPhone 12 mini के फीचर्स ऑलमोस्ट सेम हैं, बट साइज़ बहुत बड़ा है iPhone 12 का। और कंपेयर करेंगे अगर सिंगल हैंडेड ऑपरेट करने की, तो आप iPhone 12 mini में सिंगल हैंडेड ऑपरेट कर सकते हैं और वही टाइपिंग अगर हम iPhone 12 में करेंगे तो बहुत डिफ़िकल्टी होती है। देखिए मुझे दो हाथ यूज़ करने ही पड़े हैं। At the same time iPhone 12 bulky है, ऑपरेट करते हुए आपको थोड़ा हैवी फील होगा। On the other side iPhone 12 mini बहुत ही कॉम्पैक्ट है और बहुत ही लाइट वेट है। साथ के साथ आप इसको ईज़िली कैरी कर सकते हैं और स्लिप होने के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं। अब वीडियो को एंड करते हुए मैं आपको बताऊंगी कि मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है Android से Apple में शिफ्ट होके, और iPhone 12 mini तो बहुत ही एक्सेप्शनल और एक्स्ट्राऑर्डिनरी फ़ोन है, मुझे बहुत पसंद आया है। अगर आप भी सोच रहे हैं Android से Apple में शिफ्ट होने की, तो बिना किसी और देरी के शिफ्ट हो जाएं और आप बहुत जल्दी यूज़ टू हो जाएंगे। मिलूंगी ऐसी ही और इंटरेस्टिंग बढ़िया बढ़िया वीडियोस के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.